हेलो फ्रेंड्स, welcome back, स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि कौन सा डाटा आ रहा है और उसका क्या इंपैक्ट रहने वाला है फॉरेक्स करेंसी पेयर्स के ऊपर और साथ ही कमोडिटीज के ऊपर भी। तो चलिए यहाँ पर शुरुआत कर लेते हैं कि 9 October 2023 को यानी कि मंडे को क्या डाटा आ रहा है और उसका क्या इंपैक्ट रहने वाला है फॉरेक्स करेंसी पेयर्स के ऊपर और कमोडिटीज के ऊपर। लेकिन उससे पहले, सबसे पहले दोस्तों, अगर एक्सनेस पर आपने अपना forex trading अकाउंट ओपन नहीं करा है तो जल्दी से इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहाँ से अपना forex trading अकाउंट ओपन कर लीजिए। यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक कीजिए और अकाउंट ओपन कर लीजिए। और साथ ही आपके लिए यहाँ पर जो आई बटन है ऊपर, वहाँ पर भी आपको वीडियोस दे रखी हैं, उनको आप देख सकते हैं और उनकी हेल्प से आप एक्सनेस पर अपना forex trading अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको बता रखा है, आई बटन में जो वीडियोस हैं उनमें बता रखा है कि कैसे अकाउंट ओपन कर सकते हैं, मनी ऐड कर सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं। और बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस प्लेटफॉर्म है और बहुत ही सारी कंट्रीज़ में ये फैला हुआ है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया में ही है, बहुत सारी कंट्रीज़ में है, मल्टीपल कंट्रीज़ में ही है और सक्सेसफुली यहाँ पर ये अपनी जो ट्रेडिंग है वो करवाते हैं। और साथ ही जो इनका बैकअप सपोर्ट है वो बहुत बढ़िया है और साथ ही जो विड्रॉ है वो सबसे फास्टेस्ट है। और मैं काफ़ी सालों से इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ और मैं आपको भी ये हाईली रिकमेंड करता हूँ एक्सनेस का forex trading अकाउंट। तो जल्दी से ओपन कर लीजिए दोस्तों। और यहाँ पर आपके लिए मैंने आई बटन में ही वीडियोस भी बनाई हुई हैं ईएमए और ईएमए प्लस वीवैप की। आप उन दो स्ट्रैटेजीज को भी जरूर देखिए। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर वो स्ट्रैटेजीज हैं और जब आप उन स्ट्रैटेजीज का यूज़ करते हैं तो आपका जो सक्सेस रेट है वो भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। तो उन दो वीडियोस को भी आप ज़रूर देखिए। और यहाँ पर हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसके ऊपर भी अपडेशन आपको हम देते रहते हैं, उसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए। उसका लिंक भी आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और यहाँ पर जो भी हम आपको डाटा बताते हैं वो सारा का सारा डाटा का हम आपको अपडेशन वहाँ पर देते हैं। तो चलिए अब हम शुरुआत कर लेते हैं कि यहाँ पर कौन सा डाटा आ रहा है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले जो आपको बता रहे हैं डाटा जो आ रहा है वो डाटा यहाँ पर आ रहा है 11:30 AM पर। तो 11:30 AM पर ये मंडे को डाटा आ रहा है और जो इसका इम्पैक्ट पड़ रहा है वो पड़ेगा EURUSD के ऊपर, क्योंकि यूरोप का डाटा आ रहा है। यहाँ पर जर्मन जो कि जर्मनी जो है ये एक यूरोपियन कंट्रीज़ का हिस्सा है और जर्मनी का जो क्षेत्रफल है वो पूरे के पूरे यूरोपियन कंट्रीज़ जितने भी हैं उनमें सबसे ज़्यादा है। तो इसका जो डाटा होता है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट यूरोप के ऊपर डालता है, EURUSD के ऊपर डालता है। तो यहाँ पे जर्मन इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का डाटा आ रहा है कि वहाँ पर जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन हो रही है वो कितनी हो रही है, तो उसका डाटा है ये।
और माइनस ज़ीरो पॉइंट एट ये पिछली बार था और इस बार ये माइनस ज़ीरो पॉइंट थ्री रहने की उम्मीद है यहाँ पर। और आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पर फॉरकास्टेड है कि बढ़ रहा है। तो अगर ये ऐसा ही आता है तो इसका मतलब है कि इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन बढ़ी है और इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट हमें EURU में देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर ये नेगेटिव आता है यानी कि माइनस ज़ीरो पॉइंट एट से कम आता है तो उसके बाद EURUSD नीचे की ओर को भी गिर सकता है। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम तब होती है जब यहाँ पर दोनों ये जो लिमिट्स हैं यानी कि ये प्रीवियस है, ये फॉरकास्टेड है, इन दोनों के बीच कहीं डाटा आता है। अगर इन दोनों के बीच कहीं डाटा आता है तो फिर हमें थोड़ा सा यहाँ पर रुक करके देखना होता है कि किस तरफ को मूव आता है। लेकिन अगर इन दोनों रेंजेस के बाहर अगर डाटा आता है तो फिर हमारा जो मूव है वो एक पर्टिकुलर साइड को कंफर्म सा हो जाता है। तो अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि जो नेक्स्ट डाटा है वो कौन सा आ रहा है। तो नेक्स्ट डाटा जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट डाटा है और वो है 3:30 पीएम पर। एक्चुअली यहाँ पर ये डाटा नहीं है बल्कि एक रिपोर्ट है जो कि है आईएमएफ की, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो है वो वर्ल्ड बैंक के साथ मिल करके यहाँ पर एक मीटिंग करता है और ये जो मीटिंग होती है वो एनुअल मीटिंग होती है। तो एनुअली ये मीटिंग करी जाती है और इसमें काफ़ी सारी चीज़ों के ऊपर बात होती है, डिस्कशन होती है, जिसमें से कि वर्ल्ड की जो इकोनॉमिक आउटलुक है वो कैसा रहने वाला है उसके ऊपर बात होती है। साथ ही इकोनॉमिक डेवलपमेंट कितनी हो रही है वर्ल्ड में, जो जितनी भी कंट्रीज़ हैं उनमें इकोनॉमिक डेवलपमेंट कैसी चल रही है उनके बारे में भी है। और साथ ही हमें उस यहाँ पर ये भी जानकारी मिलती है और उस मीटिंग में ये भी डिस्कस होता है कि ग्लोबल इकोनॉमी कैसी चल रही है, जो वर्ल्ड की जो इकोनॉमी है वो फ़िलहाल कैसी चल रही है और इंटरनेशनल डेवलपमेंट का क्या यहाँ पर सीन रह सकता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें वहाँ पर डिस्कस होती हैं। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और वर्ल्ड बैंक जो है उन दोनों की मीटिंग जो ये होती है एनुअल इसमें। तो दोस्तों इसका जो मेनली इम्पैक्ट हमें देखने को मिल सकता है वो हमें देखने को मिल सकता है यूएस ऑयल के ऊपर भी और क्रूड ऑयल के ऊपर भी, क्योंकि जो यूएस ऑयल और क्रूड ऑयल है ये दोनों के दोनों इनका जो मूवमेंट है वो हाईली डिपेंड होता है कि वर्ल्ड में जो इकोनॉमी है उनका डेवलपमेंट का क्या सीन चल रहा है। तो यहाँ पर क्योंकि इसमें भी डिस्कशन वही होनी है कि आउटलुक कैसा है, इकोनॉमिक आउटलुक कैसा है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट कैसी हो रही है, ग्लोबल इकोनॉमी कैसी चल रही है फिलहाल और इंटरनेशनल डेवलपमेंट कैसी हो रही है। तो इन्हीं सब चीज़ों के ऊपर भी डिस्कशन होनी है और इन्हीं का ही इम्पैक्ट यूएस ऑयल और क्रूड ऑयल के ऊपर पड़ता है। तो आप साढ़े तीन बजे इन दोनों के ऊपर ज़रूर नज़र रखिए, क्योंकि यहाँ पर हमें अगर पॉजिटिव चीज़ें हमें सामने आती हैं, देख, देखने को मिलती हैं आईएमएफ की जो मीटिंग है इसमें, तो फिर हमारे यहाँ पर अच्छे मूव देखने को मिल सकते हैं। लेकिन अगर इकोनॉमिक डेवलपमेंट अच्छी नहीं हुई, ऐसा मीटिंग में डिस्कशन होता है या कुछ आउटपुट जो ऐसा आता है, कुछ नेगेटिव आता है वर्ल्ड डेवलपमेंट के बारे में, तो फिर हमें अपोजिट मूव भी यूएस ऑयल और क्रूड ऑयल में देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर आपके लिए इन दो कमोडिटीज़ में ट्रेड बन सकता है साढ़े तीन बजे के बाद। नेक्स्ट जो यहाँ पर डाटा आ रहा है वो आ रहा है सेवन थर्टी पी एम पर, और 7:30 पीएम पर यूनाइटेड स्टेट्स का ही डाटा आ रहा है। और यहाँ पर सीबी, सीबी जो है वो है कॉन्फ्रेंस बोर्ड, कॉन्फ्रेंस बोर्ड का कंज्यूमर कॉन्फिडेंस सर्वे का डाटा है। तो कंज्यूमर कॉन्फिडेंस सर्वे का ये डाटा है और इस डाटा में पिछली बार जो ये था वो 113.02 था और फॉरकास्टेड तो नहीं है, लेकिन अगर इससे ज़्यादा आता है तो वो DXY के लिए काफ़ी अच्छा है। जो यहाँ पर ये कॉन्फ्रेंस बोर्ड है ये एक ऑर्गेनाइजेशन है और ये कंज्यूमर कॉन्फिडेंस सर्वे करवाती है, जिसमें कि ये पता लगाते हैं कि जो कंज्यूमर्स हैं उनके अंदर कितना कॉन्फिडेंस है, जो भी, जो भी वो परचेजिंग करते हैं उसके ऊपर उनका कितना कॉन्फिडेंस है। तो यहाँ पर आप इसके ऊपर ज़रूर नज़र रखिए और कंज्यूमर कॉन्फिडेंस का जो ये डाटा है वो आपको यहाँ पर DXY में अच्छा ट्रेड दिलवा सकता है साढ़े सात बजे। और हम आपको टेलीग्राम चैनल पर भी अपडेशन इसका दे देंगे। और मैंने आपको जैसे कि बताया ही हुआ है, पिछली वीडियोस में भी बताता हूँ कि EURUSD जो है वो बिल्कुल अपोजिट मूव करता है DXY के। DXY में स्प्रेड थोड़ा सा ज़्यादा होता है, इसलिए आप EURUSD में अपोजिट साइड को ट्रेड कर सकते हैं। अगर यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर जो स्प्रेड है वो कम होता है और उससे आपका जो प्रॉफिट है वो आपको ज़्यादा मिलता है, क्योंकि स्प्रेड एक तरह से कमीशन ही होता है, तो स्प्रेड जो होता है वो ज़्यादा हो तो आपको आपका कमीशन ज़्यादा कटेगा। तो यहाँ पर EURUSD जो है वो उसमें स्प्रेड कम होने की वजह से आपको प्रॉफिट थोड़ा ज़्यादा हो सकता है। अगर आपको नहीं पता है कि स्प्रेड के बारे में अगर आप जानकारी चाहते हैं तो आपको यहाँ पर आई बटन में उसका वीडियो भी मिल जाएगा, आप उसको ज़रूर देखिए। और यहाँ पर जो नेक्स्ट यहाँ पर डाटा हमें देखने को मिल रहा है वो यहाँ पर टेन ट्वेंटी पर है और अगेन यहाँ पर डाटा नहीं है एक्चुअली, लेकिन जो फेड के गवर्नर हैं वो अपनी स्पीच देंगे और फेड के गवर्नर की स्पीच काफ़ी इंपॉर्टेंस रखती है, क्योंकि अगर वो कुछ हॉकिश स्टेटमेंट्स यहाँ पे देते हैं, जैसे कि इंटरेस्ट रेट बढ़ाने पड़ेंगे या फिर उनको कंट्रोल करने के लिए जो भी इंटरेस्ट रेट हैं वो बढ़ाने पड़ेंगे, जो इन्फ्लेशन है उसे कंट्रोल करने के लिए, अगर वो ऐसी कुछ स्टेटमेंट देते हैं तो वो हॉकिश स्टेटमेंट्स होती हैं और उस केस में यहाँ पर DXY में काफ़ी हैवी मूव हमें देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर ये यहाँ पर डॉविश स्टेटमेंट्स देते हैं जिसमें कि वो थोड़ा सा ये कहते हैं कि हम थोड़ा सा रिलैक्स करेंगे अभी फ़िलहाल, हम अगर कुछ ऐसे इंडिकेशन देते हैं कि फेड जो है वो इंटरेस्ट रेट अभी इतने ज़्यादा हाइक नहीं करेगा या फिर कांस्टेंट रखेगा, कुछ ऐसे ही देते हैं, तो फिर उसका अपोजिट मूव DXY में हमें देखने को मिल सकता है। लेकिन हमेशा ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हमें हॉकिश या डॉविश स्टेटमेंट्स देखने को मिले, वो नॉर्मल स्पीच भी हो सकती है जिसमें कि वो ना तो कोई हॉकिश ना ही कोई डॉविश स्टेटमेंट्स दें, तो उस केस में हमें DXY में मूव के चांसेस जो हैं वो कम ही रहेंगे। ऐसा तभी हो सकता है जब हॉकिश या डॉविश स्टेटमेंट आए, तो उस केस में हमें हैवी मूव यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपको भी बताया कि EURUSD में आप अपोजिट साइड को, जिस तरफ को DXY move कर रहा हो उसके अपोजिट साइड को ट्रेड ले सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है DXY के EURUSD।
तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए अगर अभी तक नहीं किया है, और जब आप वीडियो को लाइक करते हैं तो उसका हमें काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, इसलिए आपका वीडियो को लाइक करना बहुत ज़रूरी है। नीचे बस एक बटन दबाना है आपने लाइक का, उस पर क्लिक कर दीजिए, बस थोड़ा सा टाइम लगेगा आपका। तो दोस्तों वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही वीडियो को शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then have a nice day, good bye and stay safe.